नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लुपी एचे आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, लुपी एचे आई ज्रॉप को आँखों में कैसे डालना चाहिए और लुपी एचे आई ज्रॉप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि लुपी एचे आई ज्रॉप को आँखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए लुपी हे आई ज्रॉप का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए लुपी हे आई ज्रॉप का उप्योग किया जाता है इसके अलावा आखो में कोई चोट लगने पर या आखो में कोई इंफेक्षन होने पर भी Dr. lupi HAi drop को आखो में डालने की सलाँ दे सकते हैं. क्योंकि lupi HAi drop आखो में जलन और खुझली होने से बचाव करती है और आखो में नमी को बनाये रखती है. लुपी एचे आई डॉप में आर्टिफीसियल आसु होते हैं, जो हमारी आखों में नमी को बनाये रखते हैं, और आखों में इंफेक्शन को होने से रोकते हैं। आखों की लेसिक सर्जरी या क्याटराक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सुखापन और इन्फेक्शन को रोकने के लिए लुपी एचे आई ड्रॉप को डालने की सला दे सकते हैं. आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ने या कम्प्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आखों में या आखों के आसपास चिपचिपे म्युकस का जमाव होना आधी लक्षण आखों में सूखापन होने पर हो सकते हैं। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो लुपी एचे आई ज्रॉप की वजह से अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन लुपी एचे आई ज्रॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। लुपी एचे आई ज्रॉप को कितनी बार आखों में डालना रेक्मेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर लुपी एचे आई ज्रॉप को दिन में दो से लेकर तीन बार आखों में डालने की सला देते हैं। लेकिन लुपी हाई जॉप की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लुपी हाई जॉप को आखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लुपी हाई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लुपी हाई जॉप को आखों में डालने के बाद लुपी हाई जॉप के ढखकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। पुरानी खुली हुई लुपी हाई जॉप को आखों में डालना चाहिए। लुपी हाई जॉप प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी लुपी हाई जॉप का उप्योग करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लुपी हाई जॉप को आखों में डालने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लुपी हाई जॉप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.